किसानों ने खुद के उत्पादनों से अपना नाम रोशन किया है मेनद ही पुणजी मानकर खुद के पसीने से ठोमरे परिवार ने खामगाव में शरीफा की खेती करके खुद का ब्रैंड तयार किया है गुणवत्ता, प्रयोक, मार्केटिंग का ज्यान यह सबी का मिलाप करके उन्होंने शोलापुर जिले में आदर्श निर्माण किया है बार्शी के खामगाव में उनका फार्म हाउस अब तो किसानों के लिए प्रयोक शाला का कक्ष बन गया है नए नए प्रयोक करके ठोमरे भायों ने शरीफा में बार्शी का नाम साथ समंदर पार ले गये है उनके शरीफा आकरशक तो है ही और वजन में एक एक किलो के एक आते है उनका यह प्रयोक निशित रूप से प्रशों सनिया है देखो ठोमरे का शरीफा का खेद इंवाल प्रहूँ साथ इंवाद उनकाप इंब हाद इंभ झाल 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 प्याज, फल, सबजियों के फसल में यह गाव पहले से ही आगे है। झाल रस होने के कारण से वे नए नए प्रयोप करते रहते है। अधुनिक पधती और नए तंत्रग्यान का इस्तेमाल करना यह उनकी खेती की विशेश ता रही है। ठोम्रे भायों का 20 एकर खे थे, उसमें से बड़े पेमाने पर 10 एकर में शरीफा की पेड़ है, पहले ठोम्रे भायों की अंगुर की खेती थी, अंगुर की खेती में मजदुरों का खर्च जादा था, प्रती एकर उत्पादन और मिलता हुआ दर उसका मेल बेटता नहीं था उसमें 2 सल पहले बरसात और बड़े तुफान की वज़े से हाथ में आय हुए फसल का बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ था, उसमें से बाहर निकलना जरूरी था, प्रतीकुल परिसिती से बाहर निकलने के लिए स्थाई उपाई जरूरी था, और उसी वज़े से उनोंने पहले साल अंतर फसल के रूप में लिये हुए सोयाबिन का प्रती एकर तीन क्विंटल और चने का चार क्विंटल उत्पादन मिला। शरीफा का बहार कम होने के कारण दर अच्छा मिला। शरीफा के पोधे नरसरी में अच्छी क्वालिटी के तयार करके किसानों को देने में आते हैं। वे खामगाओ के ठोंवरे फार्म हाउस को मोबैल नंबर इकनवे सेंतालीस आठारा उनसाट उनसाट इस नंबर पर संपरक कीजिए।